नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं और स्वागत करता हूं आपका Prachya Jyotish Vigyan। आज इस चैनल पर जिस विषय को लेकर के मैं आपके सम्मुख उपस्थित हुआ हूं, ये बेहद आवश्यक है हर उस ज्योतिष प्रेमी को समझना जो कभी भी जन्म कुंडली का अध्ययन करता है, साथ ही साथ कुंडली मिलापक का कार्य भी करता है। प्रिय दर्शकों, आज के इस परिवेश में अगर आप गौर करें तो कुंडली का मिलान कितना आवश्यक है। अगर कुंडली के मिलान के बारे में मैं कहूं तो आज से 25-50 साल पहले कोई विशेष आवश्यकता नहीं थी, लेकिन आज के इस परिवेश में जन्म कुंडली मिलान का जो, जो इसकी आवश्यकता है, आप अगर कुंडली अध्ययन कर रहे हैं तो आपको भली भांति पता होगा। आपस में दंपत्ति जिस तरह से कलह कर रहे हैं, लड़ रहे हैं, इसमें कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा, बड़ा कारण यह है कि उनकी जन्म कुंडली का या तो ठीक से अध्ययन नहीं किया गया, कुंडली का मिलापक ठीक से नहीं हुआ। प्रिय दर्शकों, ऐसा नहीं है कि इस पर मेरे बहुत से कार्यक्रम पहले नहीं हुए हैं मेरे दूसरे चैनल पर। आज जिस विषय पर, क्योंकि मैं हमेशा ये बात कहा करता हूं कि इस चैनल के मेरे दर्शक वही हैं जो कहीं ना कहीं ज्योतिष को समझते हैं, ज्योतिषीय विषयों को समझते हैं। आज का विषय क्या है? आज का जो विषय है, विवाह के लिए दो मुख्य विषयों को समझना जिसकी अनदेखी आप कर ही नहीं सकते हैं। क्या? प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली मिलापक में आज के इस समय में ग्रह मैत्री का जन्म कुंडली में न होना, ग्रह मैत्री नहीं है तो समझ लीजिए कुंडली कितना भी क्यों न मिल रही हो, दंपत्ति का दाम्पत्य सुखद नहीं होगा। क्यों? प्रिय दर्शकों, आज के इस परिवेश में वर और कन्या दोनों के दोनों पढ़े लिखे हैं, दोनों दबने वाले उनमें से कोई भी नहीं, कोई भी दबने को तैयार नहीं है, कोई भी झुकने को तैयार नहीं है, कोई भी हार मानने को तैयार नहीं है।
उस अवस्था में यदि ग्रह मैत्री आपस में न हो तो वो विवाह लंबे समय तक नहीं चल सकेगा। ग्रह मैत्री का अर्थ क्या है? व्यक्तित्व। देखिए, जन्म कुंडली का जो सप्तम भाव है, अगर आप ध्यान से देखें तो मेष के लिए सप्तम में कौन सी राशि बनती है? तुला। यानी मंगल और शुक्र कोई आपस में मित्र ग्रह तो है नहीं। सिंह के लिए देखें तो मकर, सिंह के लिए, कर्क के लिए मकर बनता है, कुंभ बनता है। ये कहीं मित्र राशियां तो है नहीं, आपस में नैसर्गिक शत्रु ग्रह हैं ये। अब ऐसी स्थिति में जहां जन्म कुंडली का सप्तम भाव जो है वो नैसर्गिक शत्रु ग्रह की राशि वाला है, तो सीधी सी बात है, इस पर भी मैंने कई सारे तर्क दिए हैं कि इसके पीछे कारण क्या है। दो ऐसे लोगों को जोड़ना जो अलग-अलग व्यक्तित्व के हैं, क्योंकि एक ही व्यक्तित्व के दो लोग होंगे तो वो उत्पन्न क्या करेंगे। सनातन धर्म विवाह को केवल सुख के लिए नहीं, वरन वंश वृद्धि के लिए, और वंश वृद्धि केवल वंश के लिए नहीं वरन देश के लिए, क्योंकि वसुधैव कुटुंबकम को यह मानता है। तो आपको एक ऐसी संतति उत्पन्न करके इस समाज को देनी है, इस देश को देनी है, जो इस समाज, इस देश की रक्षा कर सके, इसके लिए बेहतर सोच सके, इसका आने वाला कल बेहतर बना सके, न कि केवल बच्चा पैदा करना है। वो उस पर विश्वास नहीं करता, वो विश्वास करता है एक धरोहर पैदा करने पर। तो ऐसे दो लोगों को जोड़ना जो कहीं ना कहीं विपरीत हों, नेगेटिव और पॉजिटिव, अलग-अलग दो ध्रुव, नेगेटिव और नेगेटिव को जोड़ देंगे तो नेगेटिव होगा, पॉजिटिव और पॉजिटिव को जोड़ देंगे तो पॉजिटिव होगा, लेकिन दोनों अलग-अलग ध्रुवों को जोड़कर, नेगेटिव और पॉजिटिव को जोड़कर और फिर एक नई उत्पत्ति। क्या कमाल का विषय है। अब जरा देखिए, ग्रह मैत्री है व्यक्तित्व। जैसे अगर एक सिंह लग्न राशि का है और एक मकर राशि का या कुंभ राशि का, तो दोनों नैसर्गिक शत्रु ग्रह हैं। अब अगर विवाह में बाकी की कुंडलियां, गुण इत्यादि मिल रहे हैं, हमने कह दिया तो बहुत अच्छा है, विवाह करने योग्य है। नहीं, ग्रह मैत्री न होने के कारण अगर हमने सिर्फ ये कह दिया कि तो बहुत अच्छा है, विवाह होने योग्य है, असल में भले उस दंपत्ति को उस समय अच्छा लगे या बुरा, उसके परिवार के सदस्यों को अच्छा लगे या बुरा, इस पर आप मत जाइए। एक ज्योतिषी होने का एक बड़ा दंड ये भी है कि जरूरी नहीं है कि सब कोई आपसे संतुष्ट हो जाए। ये बहुत बड़ा दंड भुगतना पड़ता है। मुझसे पूछिए कि जब कई बार ऐसी स्थिति में ना कर दें तो लोगों का व्यवहार किस कदर तुरंत बदल जाता है। अब या तो मैं उनके हाँ में हाँ मिलाऊं और अपनी विद्या का मजाक बना दूं, क्या मतलब है इस तरह का? तो सत्य बताइए तो उनको बुरा लगता है, वो तैयार ही नहीं होते इस बात को स्वीकार करने के लिए। कई बार तो लोग इस कदर खिन्न हो जाते हैं, इस तरह से जवाब सवाल करने लगते हैं कि कई लोग तो नहीं मिलाते इत्यादि इत्यादि। भूल जाइए, ऐसे लोग अपना काम करते रहेंगे, आपको उन पर ध्यान नहीं देना, आपको ध्यान देना है अपने विषय पर। ये कहता है कि आज के इस परिवेश में ग्रह मैत्री की आवश्यकता 120% है, क्योंकि दोनों के विचार अगर नहीं मिलेंगे तो वो साथ नहीं रह पाएंगे। और उसके बाद एक और पॉइंट है जिसे नजरअंदाज कर दिया जाता है, वो है गुरु का संबंध। प्रिय दर्शकों, आज के इस परिवेश में गुरु का संबंध जन्म कुंडली में देखना एकदम से आवश्यक है। क्यों? पहले गौर करिए, विवाह की उम्र क्या हो रही है। अगर गौर करें तो आज के इस परिवेश में 28 और 30 साल में विवाह एकदम से आम है। ये दोनों के लिए, लड़की और लड़के दोनों लगभग लगभग इसी उम्र में विवाह कर रहे हैं। उस अवस्था में संतानोत्पत्ति तो ऑलरेडी पहले से ही कमजोर हो जा रही है, क्योंकि समय देखिए दोनों की उम्र के उस पड़ाव पर हैं जहां अब तो धीरे धीरे शुक्र का प्रभाव समाप्त हो जाता है। शुक्र का जो मूल प्रभाव का समय माना गया है वो कहीं ना कहीं यौवन अवस्था जो मूल रूप से है, ये 28 और 30 अब यौवन की अवस्था के ढलान की स्थिति है। अब चूंकि यहां पर हम भौतिक युग के साथ साथ एक कंपटीशन वाले युग में भी जी रहे हैं, प्रतियोगिता वाले युग में भी जी रहे हैं, फलतः वो समय जो मूल रूप से सोलह सत्रह सोलह वर्ष से प्रारंभ होकर के कुल मिलाकर के सत्ताईस अट्ठाईस वर्ष तक का ही होता है, तीस बत्तीस तो अंतिम हो जाता है वहां, तो उसी उम्र में जाकर के शादी हो रही है। अब जहां पर 28 से 30वें वर्ष में शादी ही होगी और दोनों वर्ग युवक कन, वर कन्या दोनों लगभग उस उम्र में हैं, वहां पर हमने गुरु का ध्यान ही नहीं रखा। गुरु का ध्यान रखने का मतलब मेष राशि है लड़के की और लड़की की राशि वृषभ है, कर्क है, तो ये सम विषम राशियां हैं। इसका ध्यान तो मतलब मैं निन्यानवे बार देखता हूं, लोग नहीं रखते हैं। एक की राशि मेष है और दूसरे की राशि कर्क है, तो जब मेष के लिए देव गुरु बृहस्पति संतान उत्पत्ति का कारण बन रहे होंगे तब कर्क के लिए बन ही नहीं सकते हैं, क्योंकि सम विषम राशि है। जब मेष के लिए बन रहे होंगे तो वो कर्क के लिए कभी नहीं बनेंगे, तब वो धनु के लिए बन सकते हैं, कर्क के लिए नहीं। और जब कर्क के लिए बन रहे होंगे तब मकर के लिए बन सकते हैं, धनु के लिए नहीं। तो सम विषम राशि की का भी बहुत जरूरी है ध्यान रखना। ये मूल दो विषय और एक तीसरा विषय और भी है, वो नाड़ी दोष। मूलतः इन दो बातों का ख्याल अगर रख लिया जाए तो कम से कम नाड़ी दोष में, नाड़ी दोष के बारे में भी मैंने इतने सारे वीडियोज बता, बना दिए हैं, आपको बता दिए हैं कि अब ज्यादा बताने के लिए कुछ नहीं है। प्रिय दर्शकों, यदि आपके सामने ऐसी कोई जन्म कुंडली आ रही है जिसमें वर और कन्या में से कोई भी एक अगर ब्राह्मण वर्ण का है, ब्राह्मण वर्ण, जाति नहीं वर्ण, तो वह नाड़ी दोष पर अवश्य ध्यान दीजिएगा।
आज मेरे पास अगर विदेश से बच्चों की कुंडलियां आती हैं देखने के लिए, आप विश्वास मानिए सौ में से अस्सी बार, सौ में से अस्सी बार बच्चों में कोई ना कोई दोष निकल करके आ रहा है। या तो बच्चा डिले हो गया है बोलने में, उसकी वाणी नहीं अभी शुरू हुई है, कोई बच्चा हाइपर एक्टिव है, तो कोई बच्चा अगर और कुछ नहीं तो कोई ऑटिज्म लेकर के पैदा ले लिया है। यानी आप यूं समझ लीजिए कि कोई ना कोई रोग, ये दोष विदेश के होने का नहीं है, न ध्यान देने का है। कई बार लोग जो विदेश की तरफ बढ़ने लग रहे हैं, पढ़ ले रहे हैं, उनको ऐसा लग रहा है कि हम बहुत जानकार हो गए हैं, इन सब चीज़ों में क्या रखा है, सब बेकार की बातें हैं। और तब वो माथा पीट रहे हैं जब उनके घर में एक ऐसी संतति हो जा रही है जिसका बोझ उनको ढोना है बरसों। और आप जन्म कुंडली का मिलापक करते हैं तो ये दो बात तो मुख्य रूप से, और तीसरी बात नाड़ी दोष। अब बारी आती है कि क्या नाड़ी दोष केवल ब्राह्मण वर्ण में देखा जाए, बाकियों में न देखा जाए? प्रिय दर्शकों, हमारा सनातन धर्म कोई आम विषय नहीं है, विज्ञान है। ऐसा विज्ञान जिसको आप थोड़ा सा समझ लीजिए तो आपको लगेगा कि ओह, हमारे ऋषियों ने क्या दे दिया है हमें, हम कभी इसको समझ ही नहीं पाए। हमने समझा कि कोई आम, ये पंडितों के जीने खाने और लोगों के ठगने का विषय नहीं, ये बहुत गंभीर विषय है। ये हमारी सुरक्षा का विषय है, ये हमारे आने वाली पीढ़ियों की सुरक्षा का विषय है, ताकि घर में कोई ऐसा बच्चा ना पैदा ले ले जिसको लेकर के रोज डॉक्टर के पास भागना है और फिर पूरी जिंदगी उसी में तबाह रही है। गौर करिए कि जब मैं पूजा पाठ की बात करता हूं, मैं एक बार हमेशा कहा करता हूं कि लोग सोचते हैं कि पूजा पाठ आपके लिए नहीं, आपके वंश के लिए, आपके बच्चों के लिए मैं हमेशा कहा करता हूं पूजा पाठ करिए, क्योंकि आप करेंगे बढ़े पूत पिता के धर्म में। कितनी सरल सी बात, एक गांव की कहावत है ये, और खेती उपजे अपने कर्म में। बच्चे का विकास आपके धर्म से होता है। तो आपको जो करना है इसलिए नहीं करना क्योंकि आप पूजा पाठ कर देंगे तो छोटे हो जाएंगे, इसलिए करना है क्योंकि आपके बच्चे का विकास नहीं होगा। आज के इस परिवेश में अगर आप दंपतियों की कुंडली देखिए, मैं बीते दिनों आपको राशिफल में, यहाँ पर मैं वाराणसी में हूं और यहाँ एक कुंड है लोलार कुंड, उसका जिक्र किया था और मैंने बताया था कि उस भीड़ को जाकर के देखिए, कई लाख लोग, और सोचिए कि कुछ जगहों से जो जानते हैं वही आए होंगे, कितनी कई लाख एक छोटे से कुंड में स्नान करके गए लोग। इतनी बड़ी समस्या, और क्यों? क्योंकि नजरअंदाज किया गया है जन्म कुंडली को, ध्यान ही नहीं दिया गया। ध्यान दिया जाए तो कहीं ना कहीं इन दोषों को शांत हटाया जा सकता है। अब कई बार क्या होता है, लोग क्या सोचते हैं कि अब जो कुंडली मिल रही है ठीक है, उसी से कर लेते हैं, हम थके हुए हैं, परेशान हैं, कहाँ मिल रहा है। मैं मानता हूँ, मैं बिल्कुल मानता हूं, लेकिन जरा सोच के देखिए कि अगर उसी समय आप परेशान हो जाएं तो क्या बुराई है कि बाद में वो युवक युवती जिनका आपने ध्यान नहीं दिया वो बाद में पूरे लाइफ परेशान चल रहे चलेंगे। काश आप पहले ध्यान दे दिए होते। और वो प्रेमी का प्रेमी जो प्रेम करके विवाह कर रहे हैं और उनको उनको समझाने जाइए तो वो इतनी बातें आपको समझाते हैं कि लगता है कि चलो भैया जब तुम्हारी समझ में आएगा तब अब तब तक तो देर हो चुकी होगी, तब तक तो देर हो चुकी होगी। ये दो बातें मैं आज ज़्यादा और कुछ नहीं कहूँगा, इन दो बातों का जन्म कुंडली में अवश्य और तीसरा नाड़ी दोष बहुत ध्यान रखिए, बहुत ज़्यादा। हो सकता है आप जिसकी कुंडली का मिलापक कर रहे हैं वो बुरा मान जाए, हो सकता है वो आपको आपके साथ अभद्रतापूर्ण व्यवहार कर दे क्योंकि आपने उसकी कुंडली को माना नहीं, काट दिया। पर विश्वास रखिए, ये जो विद्या है ज्योतिष विद्या, और आपकी निखरेगी और चमकेगी क्योंकि आप सत्य के साथ गए हैं। सत्य के साथ जाइए। और आज के इस विषय को भूलिएगा मत। अगर आप ज्योतिषी बन रहे हैं तो, नहीं बन रहे हैं तो, अगर आप मेरे इस चैनल से जुड़ रहे हैं तो आप एक बार ऐसी कुंडलियों को जरूर देखिए जिनके बच्चों को कष्ट है, किसी भी तरह का कष्ट, विश्वास मानिए आपकी आंखें खुली की खुली रह जाएंगी। माता पिता की कुंडली में गड़बड़ी हुई है और माता पिता की कुंडली की गड़बड़ी का नतीजा वो बालक भोग रहा है, वो बच्चा या बच्ची वो भोग रहे हैं। अब भी के अब भी मिलाइए, आपकी आंखें खुल जाएंगी, तब आपको समझ में आएगा ज्योतिष से बड़ा विज्ञान कोई है ही नहीं। आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।